नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MS Word के व्यू टैब के पेज मूवमेंट और शो ऑप्शन के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन हमारा वर्टिकल है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर 25 पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लिया रैंड कमांड चला करके। इस पेज को अगर हमें स्क्रॉल करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको राइट साइड में स्क्रॉल बार दिखाई देगा। इसे पकड़ करके आप ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं, या तो फिर आप अपने माउस से स्क्रॉल को जैसे ही मूव करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका ये जो मैटर है वो यहाँ पर मूव होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप इसे स्लाइड बाय स्लाइड मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसके बगल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, स्लाइड टू स्लाइड पर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको दो पेजेस एक साथ दिखाई देंगे और उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो मैटर होगा वो इस तरीके से स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा, यानी साइड बाय साइड स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल ऑप्शन थे पेज मूवमेंट्स के। हम इसे वापस से वर्टिकल पर सेट करते हैं क्योंकि मोस्टली हम जो काम करते हैं वो वर्टिकल पर ही काम करते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ruler का। अब ये ruler का किस तरीके से यूज़ किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, अपने मैटर को थोड़ा सा नीचे सेट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो स्केल दिखाई दे रहा है इसी को ruler कहा जाता है। अगर आप यहाँ से इसके टिक मार्क को हटा देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से ruler हट जाएगा और वापस से अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ruler रिप्रेजेंट हो जाएगा। तो ruler का किस तरीके से यूज़ किया जाता है चलिए जानते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं फर्स्ट नेम। फर्स्ट नेम लिखने के बाद आप चाहते हैं आपका जो फर्स्ट नेम है वो यहाँ से थोड़ा सा गैप में आए, तो जितना भी आपको गैप चाहिए उतने गैपिंग में जा करके आप यहाँ पर टैब लगा सकते हैं। तो टैब लगाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको यहाँ पर स्केल पर जाना है और जहाँ पर भी आप टैब लगाना चाहते हैं वहाँ पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर 5.5 पर यहाँ पर टैब लगाना चाहते हैं तो इस वाले पॉइंट पर आकर के हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं एक छोटा सा यहाँ पर आपको एरो दिखाई देगा जिसको लेफ्ट टैब कहा जाता है। अब ये लेफ्ट टैब क्या होता है और राइट टैब क्या होता है उसके बारे में हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखी है। जैसे हम इस टैब के ऊपर वापस से डबल क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। जैसे अभी हमने जो बेसिकली टैब लगाया था वो 5.5 सेंटीमीटर पर था जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जितने भी टैब्स आप यहाँ पर लगाएंगे वो सभी टैब्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर अलाइनमेंट्स की अगर हम बात करें तो अभी हमने जो टैब लगाया है वो लेफ्ट टैब लगाया हुआ है। अगर आप सेंटर टैब लगाना चाहें तो सेंटर टैब पर क्लिक करके आप यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारा ये जो टैब है वो सेंटर टैब में कन्वर्ट हो जाएगा। तो बेसिकली हमने टैब्स की एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है जिसके अंदर हमने इन सभी ऑप्शंस को कवर किया है। तो मैं आपको आई बटन पर इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं, या तो फिर मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक दे दूंगा, वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं।
हम यहाँ पर सिंपली कॉन्सेप्ट कवर करेंगे, यानी हम सिंपली आपको बताएँगे कि टैब का यूज़ क्या होता है। तो हम फ़िलहाल यहाँ पर लेफ़्ट टैब को सेलेक्ट करते हुए ओके प्रेस कर रहे हैं। अब आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से टैब बटन को प्रेस करना है। जैसे आप टैब बटन को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो माउस का कर्सर होगा वो डायरेक्टली आपका 5.5 सेंटीमीटर पर यहाँ पर जंप कर जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पर जो भी नाम लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया मोहित और उसके बाद आप एंटर प्रेस कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर अपनी इन्फॉर्मेशन फिल कर सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से। अगर आप टैब को यहाँ पर हटाना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि इसके नीचे आपको कोई भी सीक्वेंस मेंटेन करना है, यानी नेक्स्ट लाइन पर आने के बाद आपको यहाँ पर टैब को पकड़ना है, क्लिक करके रखना है और राइट साइड में ले जा करके ड्रॉ करके खींच के छोड़ देना है। अब इससे होगा क्या, आपका यहाँ पर टैब हट चुका है और अब आप यहाँ पर सिंपली पैराग्राफ टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं gridlines की। gridlines पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सभी डॉक्यूमेंट में ये ग्रिड लाइन इंसर्ट हो चुकी है। अब इसका किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है उसको बताने के लिए हम यहाँ पर कुछ स्पेस को इंक्रीज कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इस पैराग्राफ के बीच में कुछ स्पेस को इंक्रीज कर लिया है और उसके बाद इंसर्ट टैब में जाकर के हम यहाँ से किसी शेप को इंपोर्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से एक एलिप्स को सिलेक्ट किया और उसके बाद यहाँ से इसे इंसर्ट कर लिया। इंसर्ट करने के बाद हम इसकी डुप्लीकेट कॉपी कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर कंट्रोल डी प्रेस किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी एक और डुप्लीकेट कॉपी आ गई है और उसके बाद एक और बार कंट्रोल डी करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर और भी एक डुप्लीकेट कॉपी आ चुकी है। अब हम इसको किस तरीके से अलाइनमेंट देंगे तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करके मान लीजिए हम इसके लेफ्ट अलाइनमेंट में से एक बॉक्स को यहाँ पर छोड़ देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बॉक्स अभी यहाँ पर छूटा हुआ है और उसके बाद अगर हम इस शेप को यहाँ पर चाहते हैं कि दो बॉक्स के बाद हमारा अलाइनमेंट हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने दो बॉक्स को छोड़ करके अब दूसरी शेप यहाँ पर रख दी है। इसी तरीके से इस वाले बॉक्स को भी, इसी तरीके से इस वाली शेप को भी हम यहाँ पर अलाइनमेंट दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तीनों ही शेप बिल्कुल इक्वल पोजीशन में आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। अगर आप यहाँ पर ग्रिड लाइन को हटा देते हैं तो आप देख सकते हैं हमारी जो शेप है उनके बीच का जो स्पेस है, जो अलाइनमेंट है वो बिल्कुल इक्वल है। अगर हम यहाँ पर बिना ग्रिड लाइन के इसको यहाँ पर शेप को रखते हैं तो हमें ये पता नहीं चलेगा कि इसके बीच में यहाँ पर कितना स्पेस है। इसी तरीके से आप अपनी जितनी भी शेप्स होंगी उसको टॉप से, बॉटम से, लेफ्ट से या राइट से अलाइनमेंट दे सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर फॉर्मेट शेप पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको अलाइन का एक ऑप्शन दिखाई देगा और सबसे नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर grid सेटिंग्स का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कुछ और ग्रिड्स के ऑप्शन दिखाई देंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर अलाइनमेंट ग्रिड्स को सेलेक्ट करते हैं और उसको जैसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं पेज गाइड्स, मार्जिन गाइड्स और पैराग्राफ गाइड्स का भी आपको ऑप्शन दिखाई देगा। यानी ये तीनों ही ऑप्शन पर ये वर्क करेगा। हम यहाँ पर इसे ओके करते हैं। अब इसका फायदा क्या होगा, जैसे मान लीजिए अगर हम अपनी शेप को यहाँ से लेफ्ट की तरफ लेकर जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन कलर में आपको एक अलाइनमेंट दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर इस शेप को हम राइट की तरफ लेकर जाएंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हमारा ये अलाइनमेंट आपको दिखाई देगा।
इसी तरीके से अगर हम इसे सेंटर में लेकर आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लाइन हमें सेंटर में भी रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ से आप अपने पैराग्राफ के पेजेस के हिसाब से भी अलाइनमेंट सेटअप कर सकते हैं विदाउट ग्रिड लाइन। तो दोस्तों इस तरीके से आप इन gridlines का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो वह है navigation panel. Navigation panel पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाई देगा headings. बेसिकली हमने इसके बारे में भी डिटेल वीडियो पहले बनाई हुई है, लेकिन मैं फटाफट इसमें भी आपको कवर कर देता हूँ कि इन सभी चीज़ों का यूज़ क्या होता है। पहले बात करते हैं हम लोग headings की। तो headings में जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से किसी मैटर को कट किया और कट करने के बाद उसे सेलेक्ट करके होम टैब में जा करके इसे हेडिंग वन में कन्वर्ट कर दिया। जैसे हम इसे हेडिंग वन में कन्वर्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एरो दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो पूरा का पूरा पैराग्राफ आपको इसके अंदर कंप्रेस होता हुआ दिखाई देगा। इस पर जैसे आप वापस से क्लिक करेंगे तो पूरा का पूरा पैराग्राफ आपको यहाँ पर वापस से दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको केवल headings दिखाई दे रही है। और अगर आप यहाँ पर और भी कोई headings क्रिएट करते हैं, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर सेलेक्ट करके इसको भी हेडिंग में कन्वर्ट कर दिया, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक और हेडिंग यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। और अगर आप इसे कंप्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं दोनों ही हेडिंग आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। जिस भी हेडिंग पर आपको जाना है उस हेडिंग पर आपको क्लिक करना है, डायरेक्टली आप उस हेडिंग पर यहाँ पर जंप कर जाएंगे। तो बेसिकली इसका इस्तेमाल किया जाता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में जितनी भी headings हैं वो सारी headings आपको यहाँ पर एक साथ दिखाई देंगी। पेजेस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो आपके पास जितने भी पेजेस होंगे, यानी आपके डॉक्यूमेंट के जितने भी पेजेस होंगे वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा अगर आप डायरेक्टली वहां पर जंप करना चाहते हैं तो जैसे आप पेज नंबर पर क्लिक करेंगे सीधे आप उस पेज पर जंप कर जाएंगे। रिजल्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम टेक्स्ट, कमेंट्स या पिक्चर को आसानी से यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर हमने लिखा स्टाइल। जैसे हम यहाँ पर स्टाइल लिखेंगे तो आप देख सकते हैं स्टाइल से रिलेटेड हमारे पास जितने भी पैराग्राफ्स हैं वो सारे पैराग्राफ आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। जिस भी पैराग्राफ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली ये हमें उसी पैराग्राफ पर लेकर चला जाएगा। इसके अलावा अगर आपने यहाँ पर कोई कमेंट्स यूज़ किया हुआ है, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर थीम को सेलेक्ट करके रिव्यू टैब में जाकर के किसी भी कमेंट्स का यहाँ पर इस्तेमाल कर लिया और यहाँ पर हमने लिख दिया कोई भी कमेंट्स, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर लिख दिया एक्सेल, और एक्सेल लिखने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इस कमेंट में एक्सेल टाइप किया हुआ है। और अब आप कहीं पर भी रहें, अगर आप यहाँ पर एक्सेल टाइप कर देते हैं तो देख सकते हैं ये डायरेक्टली हमें उस कमेंट पर ले जाकर जंप करा देगा। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन की मदद से डायरेक्टली किसी भी ऑप्शन पर डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। इसके बारे में भी हमने डिटेल वीडियो यहाँ पर बनाई हुई है, आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के इसे देख सकते हैं, या तो फिर मैं आपको आई बटन पर इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम व्यू टैब के पेज मूवमेंट्स और शो ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।